हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम जो रीडिंग बना रहे हैं, यानी कि Quick energy check जो मैं करती हूँ शाम को इवनिंग में, तो आज हमने उसमें टॉपिक लिया है कि आपके पार्टनर और आपके बीच चल क्या रहा है और वो करंटली आपके लिए क्या सोच रहे हैं। हम ये दो सब्जेक्ट लेंगे जिनको हम क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या एनर्जी है आपकी, आप दोनों की, ठीक है, आप दोनों में क्या चल रहा है, ठीक है। ओके यूनिवर्स बताएं मेरे जो व्यूअर देख रहे हैं उनके उनके पार्टनर के बीच क्या चल रहा है। व्यूअर्स कार्ड दीजिए मेरे व्यूअर के पार्टनर के और इनके बीच में क्या चल रहा है। ओके, हमारे पास कार्ड आ चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं। The high priestess, the star, nine of pentacles. Okay, क्या चल रहा है आप दोनों के बीच? Okay, one more card universe, one more card. क्या चल रहा है दोनों के बीच? ओके, हम ऐसे ले लेते हैं, ठीक है, six of swords. Okay, bottom में हमारे पास है देखिए जज, जजमेंट, जजमेंट का कार्ड है, ठीक है। यहाँ पे कोई पाइसेस स्ट्रांगली लग रहा है, एक्वेरियस कोई स्ट्रांगली लग रहा है, आप ही आपके पार्टनर का साइन होना चाहिए। इसके अलावा Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, ठीक है, ये वाले साइन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा कोई भी साइन हो सकता है। सबसे पहले कुछ यहाँ पे आप दोनों के बीच क्या चल रहा है, तो सबसे पहले इनकी मेन एनर्जी देखिए जजमेंट की है, ठीक है। जजमेंट क्या बताता है, या तो इनको कुछ रियलाइज़ हो रहा है, ठीक है, इन ये जो भी पार्टनर हैं, ठीक है, इनका साइन कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे इनको कुछ रियलाइज़ हो रहा है, इनको लगता है कि इनका और आपका रिश्ता टूटता जा रहा है, दूरियाँ बढ़ती जा रही है, और डेफिनेटली इनको रियलाइज़ हो रहा है कि इनसे कुछ गलतियाँ हुई है, उन गलतियों को सुधारना चाहते हैं, आपसे एक रीस्टार्ट करना चाहते हैं। ये रिकन्सिलेशन का कार्ड होता है। इसके अलावा ये, ये भी होता है कि कुछ डिवाइन इंटर इंटरफेरेंस आपके रिलेशनशिप में है जो कि बता रहे हैं, इनको रियलाइज़ करवा रहे हैं कि इनसे जो गलतियाँ हुई हैं उनको इनको स्वीकार करना पड़ेगा, जो असलियत है उसको स्वीकार करना पड़ेगा, ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। ये, ये आपसे बिल्कुल स्टार्ट करना चाहते हैं, एक न्यू स्टार्ट इनके मन में या इनके विचारों में आपके लिए, ठीक है। इसके अलावा आप दोनों के बीच में चल क्या रहा है, मुझे लगता है कि आप दोनों में से कोई बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो चुकी है किसी एक की, ठीक है। मुझे लगता है कि मेरे व्यूअर की एनर्जी है कि बहुत ज़्यादा अपने आप में है और बहुत ग्रोथ आपने की है, ठीक है। जो भी मेरे व्यूअर देख रहे हैं वो एक स्टार लाइक चमक रहे हैं और बहुत कुछ आपने अचीव किया है। रिसेंटली आप कुछ बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है और बहुत ज़्यादा आपने कुछ अचीव किया है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और लोगों की निगाह आपके ऊपर ही है, आपका, आपका, आपकी पर्सनैलिटी एक चमक ला रही है, ठीक है। आपकी, आपकी पर्सनैलिटी ग्रो कर रही है, आप कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो रहे हैं या फिर अपनी इंट्यूशन को ज़्यादा फॉलो करने लगे हैं या फिर धार्मिक ज़्यादा बनने लगे हैं, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। लेकिन जो भी कुछ है, मेरे जो व्यूअर देख रहे हैं उनकी एनर्जी ये है कि रिलेशनशिप में एक बदलाव इनकी ज़िंदगी में आ रहा है आपकी तरफ से यानी कि मेरे व्यूअर की तरफ से भी बदलाव आ रहा है और ये आपको बहुत कुछ अपने सेल्फ लव की ओर ध्यान दे रहे हैं, यानी कि आप जो हैं बहुत सेल्फ लव की ध्यान दे रहे हैं और आपके पार्टनर भी अपने आप को सेल्फ लव कर रहे हैं, यानी कि वो भी इसी तरह की एनर्जी में है, लेकिन उनका पूरा फाइनेंस और करियर पे ध्यान है। यानी कि आप अगर कोई काम करते हैं तो उसमें आप ऑलरेडी चमक चुके हैं और आपके जो पार्टनर हैं वो अपनी ग्रोथ के ऊपर ध्यान दे रहे हैं, यानी कि इनका जो विकास है अभी हो रहा है, अभी ये पूरी तरह संघर्ष में चल रहे हैं ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और कुछ चीज़ों से ये आ, कुछ चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ जाना चाहते हैं। यहाँ कहें कि आ, अपनी ग्रोथ को लेके, अपने जीवन में अबंडेंस को लेके बहुत ज़्यादा ये अपने आप को प्रायोरिटी दे रहे हैं, अपने जॉब को, अपने करियर को, ये चीज़ें आपके रिलेशनशिप को अफेक्ट कर रही है, ठीक है। यहाँ पे आप स्टार की तरह चमक रहे हैं और इनको अभी ग्रोथ चाहिए, इस वजह से ये थोड़ी सी दूरियाँ आप दोनों में आ गई, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे कोई आप मीडिया से रिलेटेड काम करते हैं या फिर ऐसा कुछ है कि आप इंडिपेंडेंट काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे हैं, सक्सेस मिल रही है आपको और आपके पार्टनर सक्सेस की ओर बढ़ रहे हैं, अभी तक इनको फुली सक्सेस नहीं मिली है, ठीक है। और ये उसी उसी के लिए आगे बढ़ जाना चाहते हैं, किसी चीज़ को छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। जो दुविधा है, जो इनमें डिसअपॉइंटमेंट है, उनको छोड़ के आगे बढ़ जाना चाहते हैं। सिक्स ऑफ सॉर्ड्स बहुत पॉजिटिव कार्ड है। आप ही आपके पार्टनर के नाइन सिक्स, ठीक है, टू नंबर, थ्री नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखते हैं करंटली आपके लिए क्या सोच रहे हैं। यूनिवर्स बताएं करंटली मेरे व्यूअर के जो पार्टनर है वो क्या सोच रहे हैं, करंटली क्या सोच रहे हैं। ओके, टू मोर कार्ड, ठीक है, हमारे पास आ चुके हैं कार्ड्स, ठीक है। हम चेक कर लेते हैं क्या है हमारे पास। टेन ऑफ सॉर्ड्स, करंटली क्या सोच रहे हैं। The devil, ace of pentacles and king of wands. जैसा कि मैंने बताया आप दोनों अपना सेल्फ लव कर रहे हैं, ठीक है, अपनी ग्रोथ की तरफ ध्यान दे रहे हैं और मेरे जो व्यूअर हैं ऑलरेडी कुछ बहुत अच्छा कर चुके हैं, ठीक है। और ये सब आप दोनों को पता है अपनी ग्रोथ के बारे में, इसलिए आपके पार्टनर भी उसी तरह की ग्रोथ यानी कि अबंडेंस अपने जीवन में चाहते हैं, बहुत कुछ अच्छा चाहते हैं, अपनी ग्रोथ को चाहते हैं, अपने फाइनेंस करियर पे ध्यान है इनका, ठीक है। अभी करंटली आपके लिए क्या सोचें, यहाँ पे कैप्रिकॉन कोई स्पेशल है, ठीक है, और इसके अलावा सभी साइंस है हमारे पास, ठीक है, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, ठीक है। ओके, बहुत सारे साइन, सारे साइन है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट कुछ खास बात मैं बताने वाली हूँ, आपके यहाँ इनके नाम में डी आता होगा, ठीक है, या इनका नाम स्टार्ट होता होगा आर एस, ठीक है, और यहाँ पे मुझे डी स्पेशल मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इसके अलावा जी जे, ठीक है, और के, ठीक है, ए सी, ये वाले साइंस मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा पी भी हो सकता है किसी किसी के लिए, ठीक है। तो ये ये जो इनिशियल हैं आपके यहाँ इनके नाम में आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ बॉटम देख लेते हैं हम ओवरऑल इनकी एनर्जी क्या है। King of cups, wow guys, ये करंटली आपके लिए बहुत बहुत फीलिंग्स रखते हैं और डेफिनेटली आपकी इनको बहुत याद आ रही है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है।
करंटली इनके मन में क्या है? सिचुएशन ये है कि डेफिनेटली किसी पेन से गुजर रहे हैं, या तो इनको बहुत भारी लॉस हुआ है किसी भी चीज़ को लेके, ठीक है, या तो इमोशनली बहुत ज़्यादा हर्ट हुए हैं किसी बात से, या फिर किसी चीज़ का इनको लॉस हुआ है। कोई टॉक्सिक चीज़ें हैं जो कि इनको बहुत ऐसे ऐसा लगता है कि बहुत फिनिश कर जाएंगी, ठीक है, पूरी तरह इनको बर्बाद कर देने वाली एनर्जी में यहाँ पे दिख रही है, क्योंकि इसके बाद डेविल का कार्ड है, टेन ऑफ सॉर्ड्स और डेविल का कार्ड जब कॉम्बिनेशन में आता है तो इसका मतलब ये है कि बहुत कुछ परेशानियाँ, ऐसी परेशानियाँ जो कि बंधन में है, बहुत ज़्यादा ऐसे रिलेशनशिप जो टॉक्सिक होते जा रहे हैं जिनसे इनको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा और इनको ना चाह के भी उनकी ज़िम्मेदारी या फिर बहुत कुछ उनके लिए करना पड़ रहा है और बदले में इनको बहुत कुछ सहना भी पड़ रहा है। ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है बहुत ज़्यादा पेन में है आपके पार्टनर और डेफिनेटली किसी टॉक्सिक सिचुएशन से बाहर आ जाना चाहते हैं। बहुत ज़्यादा वर्कलोड है, बहुत ज़्यादा पेन है, बहुत ज़्यादा ब्रोकन हार्ट आपके पार्टनर मुझे यहाँ पे लग रहे हैं। ये अपनी ज़िंदगी को एक नए सिरे से स्टार्ट करना चाहते हैं। कहीं तो आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं, ये आपके साथ <clears throat> एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, आपके साथ एक न्यू बिगनिंग के साथ स्टेबिलिटी भी चाहते हैं। इनके जीवन में जो उथल-पुथल मची हुई है, लॉसेज हैं, इमोशनली डैमेज जो हो रहे हैं अंदर से, ये डेफिनेटली उस चीज़ से आगे बढ़ के एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं जिसमें इनकी लाइफ स्टेबल हो जाए। एक ऐसा पार्टनर जिसके लिए बहुत बहुत ये भी पैशनेट हो और वो इनकी केयर करे, ठीक है। कोई भी रिलेशनशिप जब भी वर्क करता है जब दोनों हाथ से ताली बजती है, यानी कि दोनों तरफ से अगर रिलेशनशिप में एफर्ट्स डाले जाते हैं या फिर दोनों तरफ से एक तरह की एनर्जी होती है तभी रिलेशनशिप वर्क करते हैं। तो यहाँ पे मुझे ये लगता है कि अपनी जीवन में एक नई बिगनिंग चाहते हैं, नई स्टार्ट चाहते हैं जिससे कि इनको अपना प्यार मिले, जो अपनी इनको प्यार करे, इनके काम को प्यार नहीं करे, किसी स्वार्थ से प्यार ना करे, ठीक है। ये इनको प्यार करे, इस तरह से एनर्जी, ये जैसे हैं इनको स्वीकार करे और इनकी केयर करे। बदले में ये क्या करेंगे, ये तो बहुत कुछ करते हैं गाइज। इनको लगता है कि इन्होंने दुनिया भर के लिए या रिलेशनशिप के लिए बहुत कुछ त्याग किया है, लेकिन इनको जो चाहिए था वो नहीं मिला। यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग होंगे और ये ये भी सोचते हैं कि आपके रिलेशनशिप में कि आप जैसे बने, ठीक है। आपकी एनर्जी आई है हाई प्रिस्टिस की, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन, बहुत ज़्यादा इंट्यूशन को फॉलो करने वाले, मन की मर्जी करने वाले, यानी कि जो दिल में है वो करते हैं, ठीक है आप। और डेफिनेटली आप ही की तरह ये भी स्ट्रांग बनना चाहते हैं, ये भी अपने जीवन में अबंडेंस चाहते हैं, एक लव चाहते हैं, एक ऐसा पार्टनर चाहते हैं जो कि इनको खुद को चाहे, किसी और को नहीं, किसी वजह से नहीं, बिल्कुल निस्वार्थ प्यार करें। तो अनकंडीशनल लव इनकी ज़िंदगी में नहीं है और डेफिनेटली मैं यही देख पा रही हूँ कि जो भी रिलेशनशिप है वो टॉक्सिक बनते जा रहे हैं, इनको वहाँ पे कुछ भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिला और डेफिनेटली ये उस एनर्जी से बाहर आके किंग ऑफ वॉन्ड्स बनना चाहते हैं। क्लियर कट किसी से कहना, सच्चाई के साथ चलना, जो रिलेशनशिप में होना चाहिए वो करना और आपके लिए स्टेप लेना। इनमें यहाँ पे एक्शन का कार्ड भी होता है किंग ऑफ वॉन्ड्स, तो डेफिनेटली आपके लिए एक्शन लेना, आपकी आपसे बात करना, आपसे मिलने आना इनकी current energy में है, क्योंकि आपसे रीस्टार्ट करना चाहते हैं। आपसे इनको रियलाइज़ हो रहा है कि जो ज़िंदगी में जो इमोशनल सेटिस्फेक्शन है वो एक परफेक्ट पार्टनर ही दे सकता है। तो ये ऐसी चीज़ें शो कर रहे हैं कि ऐसी चीज़ें इनके दिमाग में आ रही है कि किसी को अगर कहेंगे तो बिल्कुल क्लियर कट कहेंगे, क्योंकि इनके दिल की आवाज़ ये सुनना चाहते हैं। डेफिनेटली इनके दिल में बहुत सारा प्यार है। देखिए लवर्स चॉइसेस हैं, लेकिन उस चॉइस को चूज़ कैसे करना है इनको पता नहीं है, ठीक है। ये आपको चूज़ कर चुके हैं, ये कोई जर्नी भी हो सकती है, लेकिन लेवल नहीं है किसी बात का, ठीक है। ये आपको चूज़ करना चाहते हैं, लेकिन किस तरह से करें, अपने प्यार को कैसे स्वीकार करें, इनको समझ नहीं आ रहा, ठीक है। तो ये थी Quick energy. कुछ भी पसंद आया लाइक कीजिएगा, subscribe करना मत भूलिए। मैं आपको नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस। Bye bye, good night.